हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को कक्षा दस हिंदी में आप सभी को हर साल बोर्ड के एग्ज़ाम में संदर्भ लिखने के लिए और रेखांकित अंश की व्याख्या करने के लिए आपके पेपर में हर साल प्रश्न आता है। फ्रेंड्स, आप सभी को संदर्भ लिखने का क्या तरीका होना चाहिए और रेखांकित अंश की कैसे व्याख्या किया जाता है, सब आपको बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, आपके सामने ये गद्यांश है और इस गद्यांश को देखिए फ्रेंड्स, ये कितने बार पहले पेपर में आ चुका है, पहले इसको ध्यान से देखिए। 2013 में आया है, 15 में आया है, 19 में, 22 में। और पेपर का सेट देखिए, A B, A C, A E, A F, A G, इतने सेटों में यह प्रश्न देखिए कई बार रिपीट हो चुका है। और देखिए गद्यांश क्या है आपका, पहले इस गद्यांश को ध्यान से पढ़ लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। यह केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता, बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बधी चक्की के समान होगी, ठीक है, जो उस उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाले बाहु के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाए उठाती जाएगी। फ्रेंड्स, इसे आप गद्यांश को पढ़े होंगे। देखिए, आपको जब ये गद्यांश आपके बोर्ड के एग्जाम में देगा तो आपको इसके बारे में पहला प्रश्न कहेगा कि उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखने के लिए कहेगा, और वह ऑप्शन कहेगा कि गद्यांश के रेखांकित, जो यहाँ पे रेखांकित है ना, इसकी अंश की व्याख्या करने के लिए बोर्ड के एग्जाम में कहता है। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स देखिए अगला प्रश्न जो रहेगा, यहाँ पे आपको इतने प्रश्न इससे बन सकते हैं। देखिए यहाँ पे जितने प्रश्न हैं आपको सभी प्रश्न दिखा रहे हैं कि इतने प्रश्न इस टॉपिक से बन सकते हैं। इसमें से जो कहेगा आपको सिर्फ एक ही देगा। बोर्ड के एग्जाम में ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, एक ही देता है, इतना प्रश्न नहीं देगा, लेकिन कितने प्रश्न बन सकता है उन सभी प्रश्नों को ध्यान दीजिए। पहला, कुसंग का व्यक्ति के जीवन पर क्या प्रभाव होता है यह दे सकता है, या इसके अलावा इसके जगह पे कुसंग का प्रभाव व्यक्ति के जीवन पर किस प्रकार पड़ता है, युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो उसका क्या परिणाम होगा, ये प्रश्न दे सकता है। इसके अलावा उपर्युक्त गद्यांश में युवा पुरुष की संगति के संबंध में लेखक ने क्या बताया है, इसके अलावा उपर्युक्त गद्यांश के सत्संगति की व्याख्या विशेषता बताई गई है। फिर इसके अलावा देखिए इन देखिए फ्रेंड्स आपको बता दें कि इन तीनों चारों जितने भी प्रश्न बताए इसमें से कोई एक ही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ये पूरा नहीं आता, ठीक है। देखिए कुसंग और अच्छी संगति में क्या अंतर है, सुदृढ़ बाहु का क्या आशय है, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान देना है आपको। देखिए फ्रेंड्स, जैसे यहाँ पे आगे आपका, अब यहाँ पे पहला प्रश्न रहेगा उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ आपको कैसे लिखना है। चलिए यहाँ पे आपको बताते हैं कि कैसे संदर्भ लिखना रहता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो है उत्तर और संदर्भ लिखा है ना, यहाँ पे आपको संदर्भ कैसे लिखना है ध्यान दीजिएगा। ये आप एक संदर्भ को याद रखिए, जहाँ पे बताएंगे सिर्फ वहाँ पे आपको थोड़ा सा चैप मतलब कौन सा चैप्टर उसको कौन किसने लिखा है उसमें बस आपको चेंजिंग करना और किसी प्रकार का चेंजिंग नहीं रहता, इसको याद रखिएगा। संदर्भ देखिए कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी, देखिए यहाँ पे हिंदी तो जानते हैं, जब हिंदी है तो यहाँ पे हिंदी लिखना पड़ेगा। ये हमारे गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के खंड खा गद्य खंड के में संकलित जो मित्रता, देखिए चैप्टर का नाम आपको याद रखना पड़ेगा किस चैप्टर से है। शीर्षक नामक पाठ से लिया गया, इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है। आपको देखिए सिर्फ एक मित्रता और, और जो लेखक है इसके नाम याद रखना पड़ेगा हर चैप्टर का। इसके अलावा जैसे लिखा इसी तरह आपको संदर्भ लिखना रहेगा फ्रेंड्स। प्रस्तुत गद्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित मित्रता शीर्षक नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक कौन? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। अब देखिए इतना लिखने के बाद आपको ये जो अंडरलाइन है, ठीक है, रेखांकित भाग है, इसका व्याख्या कैसे करना है देखिए यहाँ पे व्याख्या भी किया गया है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आप हेडिंग डालिएगा रेखांकित अंश की व्याख्या। अब देखिए फ्रेंड्स मित्रता के बारे में आपको लिखना है, आपको पता है। यहाँ पे एक बार जब इसको पढ़ेंगे तो आप इसको अपने शब्दों में लिख सकते हैं। क्या है कि बुरी संगति भयानक रोग सदृश, यह एक अच्छे गुणों का विनाश करने के साथ बुद्धि को भी नष्ट कर देती है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हो गया, यदि आपको बुरी संगति यानी आपका जो मित्र रहता है उसकी संग जो बुरा व्यवहार है तो उसका असर आप पे दिन पे दिन बढ़ता ही पड़ता रहता है, जिससे आपका क्या हो सकता है कि विनाश और बुद्धि का क्षय भी हो सकता है। यही इसके बारे में कहा है। यदि किसी युवक की संगति बुरी हो गई तो वह पत्थर की चक्कर चक्की की भांति उसके पैरों में बंध जाती है, ठीक है, यानी कि उसके साथ वो क्या होता है, उसका बुरा प्रभाव उस मित्र के ऊपर जरूर पड़ता है। फ्रेंड्स आप लोगों ने बड़े बुजुर्ग से सुने होंगे कि बुरी संगति का बुरा असर पड़ता है, वही इस यहाँ पे आपको लिखना पड़ता है। वह गतिहीन हो जाता है, उसकी बुद्धि नष्ट हो जाती है, वह दिन प्रतिदिन विनाश के गर्त में गिरता है। किंतु अच्छी संगति मिल जाए तो बुरी संगति में पड़ा व्यक्ति गर्त से निकलकर सारी बुराइयों से मुक्त होकर प्रगति के पथ पर चलने लगता है। देखिए फ्रेंड्स इसका टोटल निष्कर्ष यह है, यदि आप बुरे, आपका जो फ्रेंड है या दोस्त है, यदि आपका दोस्त जो है उसकी बुरी आदतें कोई है तो वो आपके ऊपर उसका कुछ दिन के बाद उसका बुरा प्रभाव आपके ऊपर जरूर देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन कहने का मतलब यह है, यदि आपकी संगति क्या हो जाएगा अच्छी, मतलब कि आपका जो दोस्त है अच्छा है, पढ़ने लिखने में अच्छा है, तो उसकी संगति आपका रहेगा तो उसका असर आप पर जरूर पड़ेगा और दिन पर दिन आपका क्या होगा, उन्नति की ओर बढ़ने लगते हैं, तो ये पथ पर चलना लगता है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका इसका जैसे लिखा है व्याख्या के अंश में अपने शब्दों में लिखाना रहता है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, आपको अगला क्या करना है, जैसे कुसंग का व्यक्ति के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। अब देखिए जो व्याख्या की है वही आपको लिखना पड़ेगा। यदि कुसंगति मतलब होता है बुरी संगति, कुसंगति मतलब क्या होता है, बुरी संगति का जो प्रभाव है विनाशकारी होता है। दुष्टों की संगति में पड़ा व्यक्ति अपनी बुद्धि को क्या करता है एवं आचरण को क्षीण कर देता है, मतलब नष्ट कर, क्षीण मतलब होता है नष्ट करना, बुद्धि को भी नष्ट कर सकता है, आचरण को भी अपना नष्ट कर देता है।
अच्छे बुरे उचित अनुचित की समझ को खो देता है, धीरे धीरे पतन के अंधकार भरे गर्त में गिरकर नष्ट हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको आपको अपने शब्दों में लिखना रहता है, यानी कि आप अच्छे मित्र के साथ हैं तो क्या प्रभाव पड़ेगा, बुरी संग बुरे मित्र के साथ है तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, उसी को अपने शब्दों में लिखना रहता है। और कुसंगति का मतलब होता है बुरी संगति, बस आप इसे समझे रहिएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स दूसरा प्रश्न जो यहाँ पे इसका कैसे करेंगे, कुसंग और अच्छी संगति में क्या अंतर है। अब यहाँ पे देखिए जो अपने शब्दों में लिखे उसी को लिखना है। कुसंग पैरों में बधी चक्की के समान, किंतु अच्छी संगति सहारा देने वाले बाहु के समान। अभी पता है फ्रेंड्स, यदि आपकी संगति अच्छी है, मतलब बुरी संगति है, तो आप क्या करेंगे, गर्त में जाके गिर जाएंगे। ठीक है, और यदि आपकी संगति अच्छा हो रहेगा तो आप अच्छे मार्ग पे चलेंगे और अच्छा आचरण रहेगा, अच्छी बुद्धि होगी, अच्छा विकास होगा, यही सब लिखना रहता है। फिर इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, सुदृढ़ बाहु का अर्थ होता है, सुदृढ़ मतलब होता है मजबूत, बाहु मतलब भुजा, यानी मजबूत सहारा या मजबूत भुजा होता है। इसका कहना है मतलब मजबूत सहारा आपका होना चाहिए। अच्छा मित्र है तो आपका हम हर मुसीबत में आपका एक बाहु भुजा के समान काम करेगा, मजबूती आपका सहारा प्रदान करेगा। ठीक है, इस प्रकार से आपको क्या करना रहता है फ्रेंड्स, जब भी आपको संदर्भ लिखना रहेगा तो जैसे बताएं इसी प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में पूरा हेडिंग डाल के लिखेंगे तो आपका एक नंबर भी एग्जामर नहीं काटते हैं सब। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।